MP चिनाव में इन दिनों राजा और महराज के बीच जुबानी जंग तेज है सिंधिया और दिगवजय एक दूसरे पर लगातार बयानों की तीर चला रही है अब केंद्री मंत्री जुतरादत संधिया ने कॉंग्रिस के पोस्टर पर दिगवजय के फोटो गायब होने पर चुटकि ली देखें रिपोर्ट MP की महाभारत में बयानों का महासंग्राम राजा और महराज के बीच चल रहे बयानों के तीर मध्यप्रिदेश की चुनावी संग्राम में राजा और महराज के बीच सियासी तकरार दिन बढ़ती ही जा रही है दिगविजय सेंग और जोतिरादित संधिया अपनी हर सभा में एक दूसरी पर तीखी टिपणी कर रहे हैं हाल ही में दिगई राजा ने संधिया पर चुटकी लेते हुए कहा था कि भाजपा ने महराज को भाई साहब बना दिया है और आज आप हालत उनकी देख रहे हो क्या हो रहा है वो मान सम्मान जो कॉंग्रेस ने दिया राजीव जी ने दिया इंद्रा जी ने दिया सोनिया जी ने दिया राहुलो प्रियंका जी ने दिया ये भाजपा के नेता कहीं देने वाले नहीं इतना मैं बताए देता अरे हम उनको महराज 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 करते थे भाजपा ने उनको महराज से भाई साब बना दिया साथियों मैं आज आप से इतना कहना चाहता हूं कमला जी वहीं अब महराज यानि की केंद्रिय मंत्री जुतरादित संध्या ने कॉंग्रिस की जन आकरोश रैली के पूस्टर से दिगविजय के फोटो गायब रहने पर तंच कसा संध्या ने कहा कि कॉंग्रिस की सभी नेताओं का चहरा है लेकिन दिगविजय सिंग का नहीं है क्या यहीं सम्मान कॉंग्रिस पार्टी अपने दो टर्म के मुख्य मंत्री को दे रही है और उनका चहरा ही गायब कर दिया कॉंग्रिस का आकरोश खुद सामने आ रहा है कि आज मुझे आश्चर्या है और थोड़ा दुख भी है कि आधर्निय दिगविजय सिंग जी का चहरा कॉंग्रिस ने अपने पोस्टर में से हटा दिया है जो इनकी रैली निकल रही है इसमें कॉंग्रिस की सभी नेताओं के चहरे पोस्टर पे है दरसल कॉंग्रिस की जन आकरोश यातरा को लेकर प्रेस कॉंफरेंस हुई जिसमें कॉंग्रिस की सभी बड़े नेताओं के फोटो थे लेकिन दिगविजय सिंग का फोटो गायब था वहीं खास बात ये भी है कि दिगविजय इस प्रेस कॉंफरेंस में मौजूद भी नहीं थे जिसे लेकर आम महरात सिंधिया ने इसे कॉंग्रिस की गुडबाजी करार दिया है ब्यूरो रिपोर्ट, MP News, फोपाल